हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि चीन एक हाइपरसोनिक विमान बना रही है, जिसकी टॉप स्पीड उन्नीस हज़ार तीन सौ बारह किलोमीटर प्रति घंटा है, जिसमें कि एक बार में दस लोग सवार हो सकते हैं, यानी कि दस लोगों के लिए सीट है, जो कि एक घंटे के अंदर दुनिया के किसी भी कोने में पहुँचाने की, पहुँचाने का क्षमता रखती है। यानी आपको एक घंटे के अंदर दुनिया के किसी भी कोने में ये हाइपरसोनिक विमान पहुँचा देगी। जैसा कि हाइपरसोनिक मिसाइल के बाद अब हाइपरसोनिक हवाई जहाज़ बना रहा है चीन, जहाँ की एक घंटे के भीतर दस यात्रियों को दुनिया में कहीं भी ले जाने में सक्षम होगा यह विमान। जैसा कि चीन हाइपरसोनिक मिसाइल के सफल परीक्षण के बाद अब हाइपरसोनिक हवाई जहाज़ बना रहा है। इस जहाज़ की स्पीड उन्नीस हज़ार तीन सौ बारह किलोमीटर प्रति घंटे से भी ज़्यादा होने का दावा किया जा रहा है। रिपोर्ट में बताया गया है कि यह विमान एक घंटे के अंदर दस यात्रियों को दुनिया में कहीं भी ले जाने में सक्षम होगा। 148 फीट यानी कि 45 मीटर लंबा विमान बोइंग 737 से लगभग एक तिहाई बड़ा है। इतना ही नहीं, इसमें ब्रिटिश सुपरसोनिक एयरक्राफ्ट कॉनकॉर्ड के जैसे डेल्टा विंग लगे हुए हैं। जैसा कि चीन 2035 तक फ्लीट तैयार करने की कोशिश कर रहा है। जैसा कि चीन का लक्ष्य है कि 2035 के अंत तक इस विमान का एक बेड़ा तैयार किया जा सके। इसके बाद 2045 तक इस विमान को 100 यात्रियों के ले जाने लायक बनाया जाएगा। हालाँकि उनका उद्देश्य अभी तक स्पष्ट नहीं किया गया है। चीन इस विमान का इस्तेमाल मिलिट्री ट्रांसपोर्ट या लड़ाकू विमानों या बॉम्बर्स की तरह भी कर सकता है। विमान अपने जटिल डिज़ाइन की बदौलत ध्वनि की गति से पाँच गुना तेज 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 पाँच गुना तेज गति से उड़ने में सक्षम है। चीन के हाइपरसोनिक विमान का खुलासा ऐसे हुआ कि चीन के मंगल और चंद्र मिशन में शामिल वैज्ञानिकों की एक स्टडी में इस हाइपरसोनिक विमान के प्रोटोटाइप का खुलासा हुआ था। यह विमान Boeing Manta X forty seven C की डिज़ाइन पर आधारित था। इस परियोजना को काफ़ी खर्चीला होने के कारण नासा ने 2000 में छोड़ दिया था। 2000 ईस्वी में छोड़ दिया था। नासा हाइपरसोनिक कार्यक्रम के एक पूर्व इंजीनियर मिग हान तांग ने टू स्टेज व्हीकल यानी कि T S V X plane तकनीक को डिज़ाइन किया है। जैसा कि इस विमान के बीच में दो इंजन लगे होंगे, डेल्टा विंग होने के कारण इंजनों को विमान के पंखों पर न लगाकर मेन बॉडी के बीच में सेट किया गया है। जन, जनरल ऑफ प्रोपल्सन टेक्नोलॉजी में प्रकाशित एक पेपर में टीम ने कहा कि यह प्रोटोटाइप अब तक उत्पादन में नहीं पहुंच सकता जब तक हम इसके इंजन और बाकी तकनीक को पूरी तरह से विकसित नहीं कर लेते हैं। एयरोडायनेमिक मॉडल का भी टेस्ट किया गया। चीनी वैज्ञानिकों ने इस विमान के लिए एक एयरोडायनेमिक मॉडल को भी टेस्ट किया है। यह मॉडल हाल में ही चीनी अंतरिक्ष मिशन में इस्तेमाल किया गया था। इससे विमान के अधिक ऊंचाई पर भी अच्छा प्रदर्शन करने की उम्मीद जताई गई है। इस परीक्षण के दौरान उन्होंने पाया कि गर्मी और अत्यधिक स्पीड से उड़ने के कारण उन्हें विमान के कुछ हिस्सों को बहुत मजबूत बनाना होगा, जिससे कि विमान दुर्घटनाग्रस्त न हो सके। फ्रेंड्स, ऐसे ही नॉलेजेबल और अच्छी वीडियो के लिए मुझे सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो ला सकूं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको नॉलेज प्रोवाइड करा सकूं। So please subscribe my channel, like and share with your friends, family and relatives. Thank you.